नमस्कार, मैं Baljit Dhaka Pinnacle coaching centre से आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज हम करते हैं ssc cgl 2015 से रिलेटेड जो अभी रिजल्ट आया है हाल फिलहाल में, उस पर एनालिसिस चल रहा है। पार्ट 1 हम ऑलरेडी कर चुके हैं। पार्ट 1 में हमने interview post से रिलेटेड है एनालिसिस किया था, interview post से रिलेटेड, और उसमें हमने ये जानने की कोशिश की थी कि कौन सी पोस्ट है वो ज़्यादा स्टूडेंट प्रेफर कर रहे हैं, कितनी मेरिट जाती है, 2016 में किस तरह की संभावना हो सकती है अगर हम पीछे के डाटा को आधार माने तो। इसी तरह से हम लोग ssc cgl 2015 पे ये एनालिसिस रिसर्च कर रहे हैं और ये रिसर्च या एनालिसिस आपके लिए इस लिहाज से महत्वपूर्ण होगा कि कम से कम आपको ये अंदाजा होगा, लगेगा इससे कि कितनी कट ऑफ जा सकती है टायर 1 में, टायर 2 में कितना स्कोर आपको करना चाहिए और उसके लिए क्या आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए। 2016 में अगर कोई भी जॉब लेनी है तो कितना कम से कम स्कोर करें और उसके लिए अभी से क्या करें। अगर जो रिजल्ट है, जैसे मैंने आपको पहले पार्ट में बताया था, टोटल लगभग 8,500 के आसपास है वो कैंडिडेट को जॉब मिली है। आप बोल सकते हैं लगभग 1 से 0.1% के आसपास रिजल्ट आता है। और जो लोएस्ट कट ऑफ गई है, non interview post की बात कर रहे हैं, interview post पहले आप एक प्रेजेंटेशन और बनाई गई है पार्ट 1, उसके ऊपर पहले उसी प्रेजेंटेशन से गो थ्रू हुई है, इससे आपको काफी ज्यादा जानकारी मिल जाएगी interview post के बारे में। अब non interview post से रिलेटेड जो गई है जनरल कैटेगरी से रिलेटेड, वो लगभग लगभग आप बोल सकते हैं 414 के आसपास कट ऑफ गई है और अबव 400 गई है वो ओबीसी कैटेगरी से रिलेटेड, और 350 के आसपास 345.5 SC category से रिलेटेड है कट ऑफ गई है। तो अनरिजर्व कैटेगरी, रिजर्व कैटेगरी और ये एससी से रिलेटेड है उस कैटेगरी से रिलेटेड, इस रेंज में आपको इससे ऊपर स्कोर करना है 2016 में, अगर सेम लेवल ऑफ क्वेश्चंस होते हैं तो, बाकी फैक्टर कांस्टेंट रख दिया जाए तो। अब चलते हैं कि इसका अनरिजर्व कैटेगरी से रिलेटेड हम बात करें तो हाईएस्ट जो non interview post में प्रेफरेंस किसको दी है स्टूडेंट ने, टोटल अप्रोक्सीमेटली अगर बात करें तो 5000 के आसपास वैकेंसी है, 5000 के आसपास, 5000 अप्रोक्सीमेटली मैं बता रहा हूं, बाकी आपका फिगर आपके सामने है। सभी वेस्ट वैकेंसी के लिए हाईएस्ट वैकेंसी है वो सीबीडीटी में है। हाईएस्ट वैकेंसी थी 2015 में CBDT, direct taxes, central board of direct taxes से रिलेटेड, और बाकी आप बोल सकते हैं कैग से रिलेटेड जो control auditor Controller and auditor general of India जो कैग है, काफ़ी फेमस संस्था है ये, उसमें भी काफ़ी वैकेंसी थी। तो आप ये देखिए किस किस में कितनी वैकेंसी है। लेकिन अब हम बात करें जनरल कैटेगरी में, ये जो स्लाइड है, ये प्रेजेंटेशन इस पेज पे, वो ये बताया गया है कि जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट में सबसे कम जो प्रेफरेंस दी है या सबसे नीचे जो मेरिट गई है वो है tax assistant in CBEC, excise and custom से देखिए आप बहुत बात कर सकते हैं। एक्साइज डिपार्टमेंट उसको सबसे कम तवज्जो दी गई है, हालांकि वैकेंसी भी काफ़ी है इसमें। Sub inspector central bureau of narcotics, sub inspector post और नारकोटिक्स डिपार्टमेंट, उसमें सबसे ज़्यादा लगभग लगभग बोल सकते हैं कि जिन लोगों का interview post में नहीं हुआ होगा और उन्होंने अपनी अगली जो प्रेफरेंस है वो इस पे लगाई है, नारकोटिक्स डिपार्टमेंट। और 432 जो कट ऑफ गई है मिनिमम, ये मिनिमम कट ऑफ है, इसका मतलब ये नहीं है कि 436 ही स्कोर कर वाला स्टूडेंट होगा, इसमें 440 वाला भी होगा, 443 वाला भी होगा, क्योंकि जो उसमें कट ऑफ आपने टायर वन इसमें interview post वाले में प्रेजेंटेशन में देखिए कि उस मिनिमम कट ऑफ कितने गए, उससे नीचे वाले इसमें आए। ऑडिटर इन ऑफिस अंडर जो सीजीए और दूसरे डिपार्टमेंट है उसमें देखिए ऑडिटर की पोस्ट आप बोल सकते हैं, उस पर हाईएस्ट बेट लगती है सब इंस्पेक्टर के बाद में, स्टूडेंट सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं इसको। हालांकि ये वैकेंसी कम होती है तो इसलिए थोड़ा जजमेंट करना इसमें मुश्किल होता है, लेकिन auditor obviously in office under क्या है वो इस पर अगर गए तो ये ऑडिटर की पोस्ट है, आप बोल सकते हैं काफ़ी लुक्रेटिव पोस्ट मानी जाती है, पावरफुल पोस्ट मानी जाती है। अगर आप फॉर्म भरें 2016 या 2017 के आगे इसमें प्रेफरेंस भरें तो आप थोड़ा आपको इस दोनों प्रेजेंटेशन से हिंट मिलेगा कि किस रेंज में सबसे ज्यादा मेरिट जाती है और आप क्या स्ट्रेटजी अपनी बना सकते हैं। कईयों के लिए डिपार्टमेंट अच्छा हो सकता है, लेकिन कईयों के लिए भी हो सकता है, कईयों के लिए भी हो सकता है प्रेफरेंस। यहाँ पे एक डाटा ये बता रहा है ज्यादातर लोगों ने इसको और फिर उसके बाद इसको ऐसे इस रेंज में आई है। अकाउंटेंट उसकी रेंज रही है 426। इसका मतलब कोई स्टूडेंट जनरल कैटेगरी का था कैंडिडेट और उसका interview post में नहीं हुआ तो नीचे जो सबसे स्कोर गया 427 नंबर होंगे जरूर उसके, तब जाकर ये पोस्ट आपको मिली है। उसके बाद अकाउंटेंट, और एक चीज आपको मैं बता देता हूं, इसमें टाइपिंग टेस्ट भी होते हैं कुछ एक में, तो जिनका टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई होगा वही इसमें आगे बढ़े। और यही कारण हो सकता है कि इनकी जो मेरिट नीचे गई है दोनों की, वो इसके पीछे ये हो सकता है टाइपिंग टेस्ट एक रीजन हो सकता है, या हर राज्य का अपना अपना प्रेफरेंस होता है। जैसे मैंने बताया था कि हरियाणा या नॉर्थ इंडिया में बहुत सारे लोग हैं, इनको ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं।
एनीवे, यहाँ पर जो डाटा है उसी का एनालिसिस कर सकते हैं हम लोग। अकाउंटेंट, जूनियर अकाउंटेंट 425 के आसपास इसकी कट ऑफ गई, यूडीसी की 425, 417 और 413 मिनिमम। अगर ssc cgl में टायर 1 और टायर 2 दोनों को मिलाकर कोई जनरल कैटेगरी का स्टूडेंट है और उसके 2015 में अगर 413.50 नंबर है तो उसको नौकरी नहीं मिली, उसको कोई भी नौकरी नहीं मिली है। क्यों? क्योंकि कम से कम ये स्कोर चाहिए था। तो आप सोचिए कि 413 है, उसको नौकरी नहीं मिल रही, और लेकिन उसको मिल रही है इससे 2 नंबर वाले ज्यादा हो या 1 नंबर वाले ज्यादा हो, तो उसकी जिंदगी में, उसके करियर में बहुत ज्यादा इंपैक्ट है इस चीज से आया होगा या आएगा। मैसेज मेरा ये कि एक एक नंबर है, एक एक मार्क है, वो मार्क्स की इंपॉर्टेंस है, आप समझिए। और हर घंटा या हर मिनट है स्कोर इंप्रूव करने के लिए आप अपने एफर्ट्स लगाइए, हम आपको पूरी सपोर्ट करेंगे। ssc cgl coaching आप ज्वाइन कर सकते हैं Pinnacle कोचिंग सेंटर से, ऑनलाइन कोचिंग या Hard Drive Course, काफी ज्यादा जानकारी स्पेशलाइज आपको उससे रिलेटेड मिलेगी। अब चलते हैं ओबीसी से रिलेटेड। ओबीसी कैटेगरी में देखिए सबसे ज्यादा प्रेफरेंस यहां पे भी नारकोटिक्स को प्रेफरेंस दी गई है। तो आप बोलेंगे एक स्टूडेंट तो हो सकता है कि वो अंदाजा से लगा दे, लेकिन मेजोरिटी ऐसा नहीं कर सकती कि सभी नारकोटिक्स पे होंगे। तो इसका मतलब इस कैटेगरी में 424 या 25 के आसपास ओबीसी कैटेगरी, इसका मतलब जिसका इंटरव्यू में नहीं हुआ, interview post में, उसने अपनी अगली प्रेफरेंस है ये दी होगी, इस रेंज में जरूर किया होगा उसने, और 425 नंबर लिए होंगे तब जाकर ये non interview post है तो ये वाली मिली होगी। तो एक आपको काफी ज्यादा हिंट मिल रहा होगा इससे अपने आप को पोजीशन करने में कि कौन सी जॉब आप ले सकते हैं, अगर आपकी जो चॉइस वाली मिलेगी या नहीं मिलेगी, आप इससे थोड़ा अंदाजा लगा सकते हैं। ऑडिटर इन ऑफिस अंडर, और ये फाइनल रिजल्ट है 2015 का, ये कोई एज कोई डायग्राम नहीं है, ये रिजल्ट आया उसी पे डाटा है। Auditor in office under CGA 421, CAG 412 और अकाउंटेंट 4110, यहां पे इतनी मेरिट कट ऑफ गई, अकाउंटेंट 408 और यूडीसी में 407 और सीबीटी, दोनों में सेम ट्रेंड चल रहा है, जनरल कैटेगरी और ओबीसी में, कि सबसे ज्यादा प्रेफरेंस इस कैटेगरी इस रूप में दे रहे हैं, सबसे कम एक्साइज कस्टम इनको प्रेफरेंस दी जा रही है। लेकिन जिस स्टूडेंट के अगर 400 स्कोर किया है टायर 1 और टायर 2 दोनों को मिलाकर 2015 में, उसको कोई भी जॉब है ssc cgl की नहीं मिली।
इसका मतलब कि 0.5 की वजह से वो रह गया और ये जो स्कोर है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। हो सकता है कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिनका स्कोर ज्यादा हुआ होगा इससे, लेकिन वो टाइपिंग वगैरह में या बाकी जो स्किल टेस्ट है उसमें रह गए होंगे। तो वो आप देखिए कि कौन सा टेस्ट, बाकी जो दूसरे टेस्ट है उसमें नहीं रहे, कम से कम वो तो जरूर कर सकते हैं। जहां तक परसेंटेज का सवाल है, मार्क्स का सवाल है, ये कम से कम इतना स्कोर इस पे गया है। एससी कैटेगरी से रिलेटेड देख लेते हैं, ये एससी से रिलेटेड है, वो ओबीसी से रिलेटेड थी। ये देखिए एससी से रिलेटेड जो इसमें हाईएस्ट प्रेफरेंस दी गई है वो ऑडिटर और सब इंस्पेक्टर को दी गई है। अप्रोक्सीमेटली लगभग सेम मेरिट गई है, थोड़ा बहुत फर्क, सेम मेरिट। ऑडिटर आप बोल सकते हैं ऑडिटर की पोस्ट को सबसे ज्यादा लुक्रेटिव माना जाता है। सबसे लुक्रेटिव की मैं यहाँ पे बजाय वर्ड यूज कर रहा हूं पावरफुल, इस पोस्ट को लोग ज्यादा अहमियत देते हैं। उसके बाद यूडीसी का नंबर आता है और उसके बाद अकाउंटेंट, और उसके बाद अकाउंटेंट का, और टैक्स असिस्टेंट सीबीडीटी और सीबीसी, इसमें जो कट ऑफ है वो काफी कम गई है 345। इसका मतलब जिस बच्चे की 345 थी एससी कैटेगरी से उसको कोई जॉब नहीं मिली। और इन दो कैटेगरी में कोई वैकेंसी नहीं थी, दो कैटेगरी में कोई वैकेंसी नहीं थी, नहीं तो जनरल कैटेगरी वो किसी तरह की वैकेंसी नहीं थी। तो ये एक एससी, ओबीसी और जनरल कैटेगरी से रिलेटेड था। अब हम एक देखते हैं कि एवरेज, अगर मैं इनका सबका एवरेज लूं, यहां से लेकर यहां तक एवरेज लूं और यहां से लेकर, तो एक इंडिकेट तो ये करेगा कि कम से कम अगर नौकरी पक्की करनी है तो 2016 में अगर आपको नौकरी चाहिए कोई ना कोई, तो आप इतना स्कोर का जरूर टारगेट रखिए। इससे कम होने का मतलब ये हुआ कि आप एवरेज से नीचे का टारगेट कर रहे हैं और बहुत मुश्किल हो सकती है, रिस्क जोन में आ सकते हैं। ये आपका सेफ स्कोर है। 425 लीजिए, सेफ स्कोर होगा। 4110 लीजिए, सेफ स्कोर। 364 लीजिए, safe score. SC category, OBC category और जनरल कैटेगरी। बाकी जो कैटेगरी है वो मैंने इसलिए नहीं ली ताकि जो प्रेजेंटेशन हाईली कॉम्प्लिकेटेड नहीं बने, लेकिन इससे आपको एक अंदाजा लग गया होगा कि बाकी कैटेगरी में भी लगभग इसी तरह का ट्रेंड मिलेगा। तो और इसको करने के लिए कितना स्कोर करें, टायर 1 में टायर 2 में कितना स्कोर करना चाहिए वो देखते हैं इस पार्ट में। What to do for 2016 के लिए अगर मैसेज में दूं तो अगर आपको जॉब सिक्योर करनी है तो 425 से, वो नॉन इंटरव्यू से रिलेटेड बात कर रहा हूं मैं, अगर इंटरव्यू से रिलेटेड है तो ऑब्वियसली 25 नंबर और लाइए, यहाँ पे 25 नंबर और लाइए, तब जाकर आपको interview post की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पे तो ये presentation non interview post से रिलेटेड है तो 424 5 410 364, और आप जनरल कैटेगरी अनरिजर्व कैटेगरी से रिलेटेड हैं तो इस रेंज में आप अपना स्कोर का टारगेट रख सकते हैं। 110, 315, 425 होगा, या फिर अगर आप टायर 1 में अच्छा करते हैं तो 305 है स्कोर लाने से भी काम चलेगा, आपको जॉब मिल जाएगी। और ओबीसी कैटेगरी अब जॉब चाहिए और 100 नंबर है सिर्फ टायर 1 में, और टायर 1 है 312, टायर 2 है 310 स्कोर, तो आपका लगभग 410 जो नंबर चाहिए वो हो जाएगा। और 310 के लिए हो सकता है आप 160, 150 या 170, 140 का टारगेट रखते हो। इंग्लिश, मैथ, इंग्लिश, इस तरह से आप अपना स्ट्रेटजी बना सकते हैं। जिस चीज़ में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है उस पर आप अपने आप को कंसोलिडेट कीजिए और दूसरे सब्जेक्ट को इंप्रूव कीजिए। ऐसे ही 120, अगर आप 120 ले लेते हैं ओबीसी कैटेगरी से तो आपके लिए राहत काफ़ी हो सकती है, क्योंकि 300 कम से भी स्कोर में आप लाइन में जरूर होंगे जॉब के। और एससी कैटेगरी से अगर 90 स्कोर आता है 275 फिर आपको करना पड़ेगा, और 120 आता है तो लाइफ काफ़ी आसान हो जाएगी टायर 2 के लिए, क्योंकि अगर टायर 2 में अगर मैथ में 150 आता है तो इंग्लिश में आपका 100 के आसपास, या डिपेंड करता है आपका किसमें ज़्यादा स्ट्रेंथ है, नौकरी मिलने की पूरी संभावना होगी। ये एक सेफ स्कोर होगा 2016 के लिए, बाकी कंडीशन सेम रखते हैं। तो एनीवे, और इसकी तैयारी करने के लिए हम एज ए Pinnacle, जो कि कोचिंग सेंटर और कोचिंग सेंटर का काम है, प्रोफेशनल कोचिंग सेंटर है, प्रोफेशनल कोचिंग सेंटर का काम होगा कोचिंग प्रोवाइड करना। और कोचिंग है, आप अगर आप ssc cgl की कोचिंग लेना चाहते हैं तो ऑनलाइन आप कोचिंग ले सकते हैं। हाई क्वालिटी कोचिंग आपको प्रोवाइड की जाएगी, कंटेंट प्रोवाइड की जाएंगे और इनपुट्स और गाइडेंस से आप ये स्कोर को अचीव करने में काफी मदद मिलेगी। आप चाहें तो ये ssc cgl हमारी वेबसाइट है ssccglpinnacle.com, इस पर विजिट कीजिए ssccglpinnacle.com। और उसके बाद यहाँ पे आपको लेफ्ट पैनल है, ये राइट पैनल है, यहाँ पे आएगा कि इस अगर ये Online Coaching batch जो कि हमारा सबसे बड़ा कोर्स होता है जिसमें सब कुछ इंक्लूड होता है वो ज्वाइन करते हैं तो वो इसकी कॉस्ट है 6000, आप ये ज्वाइन कर सकते हैं। या फिर अगर इंटरनेट में प्रॉब्लम है तो आप ये ज्वाइन कर सकते हैं, Hard Drive Course 8400 इसकी कॉस्ट है। या आप सिर्फ टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो 80 टेस्ट की टायर 2 की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की हुई है वो कर सकते हैं, और टायर 1 की करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे इस पोर्शन पे तो यहाँ पे 80 प्रोडक्ट मिलेंगे जो कि इन सभी का एक हिस्सा होता है। उसमें से आप देख सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट आपके लिए मोस्ट फिजिबल हो सकता है। तो ये था एनालिसिस 2015 से रिलेटेड जो अभी रिजल्ट आया है उससे related. Thank you very much for watching this presentation. All the best.